माहौल अभी देख रहे हैं ना, इसमें डर इस कगार पैदा हो गया है कि अभी कुछ बोलने से भी स्टूडेंट डर रहे हैं कि कब पीछे से आ जाएंगे, डंडे मारने लगेंगे, उठा के ले जाएंगे, कि लग रहा है जैसे आतंकवादी है, मास्टर नहीं है। देखिए किस प्रकार डंडे उंडे लेकर फोर्स भरे हुए वहाँ।
हमारे माननीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी का बयान था कि हमारे यहाँ तीन लाख सीटें खाली है, तो जब तीन लाख सीटें खाली है तो ये हम लोग को क्या दे रहे हैं?
देखिए, अभी हम पटना के उसी इलाके में मौजूद हैं जहां से पिछले तीन चार दिनों से प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है। ये जो रास्ते हैं पूरी तरीके से समझिए कि छावनी में तब्दील हो गए हैं, क्योंकि यहाँ पे पुलिस की जो गश्ती है वो लगातार बढ़ते जा रही है। खान सर का कोचिंग है, एस के झा सर का कोचिंग है, तमाम जो टीचर उन लोगों का जो कोचिंग सेंटर है उसको सुरक्षा मुहैया कराया जा रहा है। यानी समझिए तो जो जो टीचर हैं उनको एक सेलिब्रिटी के तौर पर उनको मुहैया कराया जा रहा है, लेकिन जो छात्र हैं वो सड़कों पर उतर रहे तो उनको डंडा बरसाया जा रहा है। छात्रों की नाराजगी जाहिर तौर पर दिखाई दे रही है। कुछ छात्र से बात करें। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम दीपक कुमार है।
दीपक जी, रेलवे की तैयारी करने वाले छात्र छह सालों से इंतजार कर रहे थे और छह सालों के बाद सीट आई तो लगभग पाँच से छह हजार। तो पाँच से छह हजार सीटों में बच्चे कहाँ जाएंगे?
देखिए, ये जो सरकार है बीजेपी का, ये निकम्मी सरकार है। पाँच साल वेट किया इन्होंने, लगभग एक साल रहने का खर्च एक लाख पड़ता है, एक लाख खर्च पड़ता है।
बिल्कुल हम समझ रहे हैं।
और यहाँ पटना में रहने वाले ज़्यादातर बच्चे जो हैं गरीब तबके के लोग आते हैं और किस प्रकार से यहाँ रहते हैं, आठ बाय आठ, छः बाय छः के कमरे में रहते हैं, किसी प्रकार से मैनेज करके अपना दिनचर्या चलाते हैं। उसके बाद भी पाँच साल के बाद भी वैकेंसी आता है तो हमारे बिहार बिहार के लिए मात्र अड़तीस सीट है। ये बहुत सरकार का जो नाकामी है। कहीं धर्म के नाम पे राजनीति करते हैं, लेकिन जो मूल मुद्दा है शिक्षा का, स्वास्थ्य का, रोटी कपड़ा मकान का, उससे हटा हुआ है। और जो जिससे किसी की तबीयत पे कोई असर ही नहीं पड़ेगा, जैसे कि धर्म का, धर्म का भी जीवन में एक महत्व है। हम राम मंदिर बनने से प्रसन्न है, लेकिन जितना राम मंदिर पे राजनीति हो रहा है उतना अगर छात्रों का जो नौकरी का मुद्दा है इस पर राजनीति हो तो लोग काफ़ी आगे बढ़ेंगे।
बिल्कुल, एक बातें हैं जो लोकतंत्र हमको अधिकार देता है कि शांतिपूर्ण तरीके से आप प्रदर्शन कर सकते हैं, तो बच्चे तो कल कोई हिंसा नहीं की, तो फिर लाठी क्यों बरसाई गई बच्चों के ऊपर?
देखिए, ये तानाशाह का सरकार है। अभी जो व्यक्ति कुछ भी बोलेगा, सरकार के विपरीत बोलेगा, उसे प्रताड़ित किया जाएगा। अब कुछ दिनों में ऐसा होने वाला समय आएगा कि आदमी कुछ भी नहीं बोल सकता, जो सरकार बोल दिया वही होगा।
अभी
अभी आप यहाँ का माहौल देख रहे हैं ना, ये माहौल अभी देख रहे हैं ना, इसमें डर इस कगार पैदा हो गया है कि अभी कुछ बोलने से भी स्टूडेंट डर रहे हैं कि कब पीछे से आ जाएंगे, डंडे मारने लगेंगे, उठा के ले जाएंगे, और हम लोग बाहर से आए हुए हैं, कौन हम लोग को देखेगा।
सही बात। टीचर लोग कितना सपोर्ट कर रहे हैं बच्चों का, छात्र छात्राओं का?
टीचर टीचर लोग सपोर्ट किए, वो लोग बिल्कुल सपोर्ट किए, और सपोर्ट इतना किए कि अभी देखिए ना, उन लोगों को इस प्रकार से सिक्योरिटी दिया गया, सिक्योरिटी नहीं दिया गया, इस प्रकार से उन लोगों को ये कर दिया गया कि लग रहा है जैसे आतंकवादी हैं, मास्टर नहीं है।
तो दबाया जा रहा है।
देखिए किस प्रकार डंडे उंडे लेकर फोर्स भरे हुए वहाँ पे, हम लोग को वहाँ जाने नहीं दिया जा रहा। जो कल तक हम लोग एक साल से हम लोग, अभी हम तो एक साल से तैयारी कर रहे हैं, बाकी लोग पाँच छः साल से कर रहे हैं। जो पिछले पाँच साल से वो अपना क्लास आना जाना करे तब वहाँ जाने से मना कर दिया गया, क्लासेस सारे बंद हो गया।
क्या करे बच्चे, पढ़ाई पढ़ाई करने आए थे।
देखिए एक बात है आपको बता दें, ये सब जो बच्चे हैं कोई बड़े परिवार से नहीं आते हैं, छोटे ही परिवार से होते हैं। और ये बच्चे पहले घर से लड़ाई करके आते हैं पटना पढ़ने के लिए, मम्मी पापा से लड़ के आते हैं कि भाई हमको पटना पढ़ना है और नौकरी लेना है। घर से तो लड़े और साथ में यहाँ पे आकर के सरकार से भी लड़ रहे हैं। तो ये जाए तो जाए कहाँ, ये समय के मारे हुए बच्चे हैं। और समझिए कि अगर इनको मतलब ऊंट के मुंह में जीरा के बराबर नौकरी दी गई है तो बच्चे कहाँ जाएंगे। क्या नाम हुआ आप? आप तैयारी करने वाले हैं? आप तैयारी करने वाले हैं?
जी।
आपको भी तो लग ही रहा होगा कि जो सीटें दी गई है बहुत कम सीटें हैं, इतने दिन से तैयारी कर रहे हैं, अब क्या मुंह घर दिखाएगा आदमी जा करके,
जी, बहुत कम सीटें हैं। वही बहुत समझ में नहीं आ रहा है कि अब करें तो क्या करें,
कुछ ऑप्शन नहीं दिख रहा है, घर भी नहीं जा सकते,
कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है। घर भी क्या बोलेंगे घर वालों को।
मतलब वो कहते हैं ना कि ना घर के ना घाट के।
हाँ, वही आ गया है अब।
ये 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 मासूमियत साफ तौर पे देखी जा सकती है। बच्चे जो है ना साफ तौर पे कहे तो मतलब क्या ही बताए, इतने बड़ा ये कोचिंग संस्थान, यहाँ पे लगभग पाँच लाख से ज़्यादा छात्र पढ़ते हैं और ये छात्र कल शांतिपूर्ण तरीके से धरना प्रदर्शन कर रहे थे, इनके ऊपर जो कि इतनी बेरहमी से लाठियां चार्ज की गई, इतनी बेरहमी से पीटा गया कि समझिए कि लगा कि ये लोग आतंकवादी हैं, पटना को उड़ा देंगे, ऐसा जो है कि इनके साथ बर्ताव किया गया। आखिर भाई ये लोग अपने हक की लड़ाई के लिए लड़ रहे थे, क्यों अपनी हक की लड़ाई के लिए आवाज़ सरकार के पास नहीं पहुंचाएंगे तो किसके पास पहुंचाएंगे? आज संसद में बजट पास हो रहा है तो वहां पर प्रशासन जो है कि पूरी तरीके से मुस्तैद उनको सुरक्षा दे रही है कि हाँ भाई अब विपक्ष के लोग विरोध करेंगे तो उसका कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये भी तो एक समझिए अपना विरोध ही कर रहे हैं ना शांतिपूर्ण तरीके से। संसद में लाठियां चलती है और जो है कि रंग अबीर उड़ जाते हैं, संसद में जो है कि कुर्सियां टूट जाती है, उसका कोई दिक्कत नहीं है, एफ I R तक नहीं होता है। लेकिन ये बच्चे शांतिपूर्ण तरीके से अगर कर रहे हैं तो इनके ऊपर लाठियां बरसाने का काम सरकार कर रही है। और मुझे नहीं लगता है कि आने वाले समय में इससे जो है कि सरकार को कुछ फायदा होगा, अमूमन सरकार को नुकसान ही देखना पड़ सकता है। देखिए ये जो युवा है सब, ये सब युवा घर के पढ़े लिखे एजुकेटेड पर्सन है। अगर ये बोल दे अपने मम्मी पापा, दादा दादी, भाई बहन को कि मम्मी पापा इसको वोट नहीं देना है, तो घर के लोग उसी तरफ मूव करेंगे। तो ये भी सरकार को सोचना पड़ेगा। एक आदमी की वजह से घर के आठ दस वोट आराम से कटेंगे और ऐसे ऐसे अगर पाँच लाख के यहाँ पे स्टूडेंट हैं तो समझिए कि आराम से दो चार पाँच सीटें तो आपकी जानी ही जानी है। और ऐसे ऐसे देश में लगातार ये प्रदर्शन शुरू होने वाला है। और सर आप लोग भी तैयारी कर रहे हैं, अब क्या लगता है, अब तो कुछ उम्मीद भी नहीं बची है आप लोगों के पास,
कोई उम्मीद ही नहीं है सर, हम लोग का कोई है ही नहीं।
अब तो प्रदर्शन करना भी अब बंद हो गया,
अभी प्रदर्शन के आप देख रहे हैं हम लोगों को, जहां हम लोग हैं वहीं अपना मन मार करके यहीं पे अपना पढ़ाई स्टडी कर रहे हैं। हमारे अपने दोस्तों से अपील यही है, जितने भी हमारे स्टूडेंट हैं, जैसे हम लोग अभी इस जलजला में जी रहे हैं, उन लोगों से अपील यही है कि सामने चुनाव है, अगर हम लोग को यहाँ दबाया जा रहा है तो हम लोगों में वो क्षमता है कि हम लोग आगे बढ़ करके गवर्नमेंट को भी दबा सकते हैं।
यानी उसका असर चुनाव में दिखाना जरूरी है।
चुनाव में हंड्रेड परसेंट दिखाएंगे और ऐसा कोई भी विद्यार्थी नहीं है जिसके घर पे पाँच से सात को वोट नहीं होगा।
हर बिहार के हर बिहार के हर गांव से यहाँ पे लड़का लोग बिलोंग कर, हर डिस्ट्रिक्ट से लड़का लोग है।
ठीक है।
हम लोग
बिहार में बिहार में अड़तीस जिला है ना, अड़तीस सीटें दी गई है, जिला में एक सीट है, लोकसभा लोकसभा में कितना सीट है, सात चालीस गो सीट है, तो हम लोकसभा चुनाव वहाँ क्यों नहीं लड़ सकते हैं?
अड़तीस जिला और अड़तीस सीटें दी गई है, चालीस गो सीट, चालीस गो सीट लड़ सकते हैं। निर्दलीय लड़ लेंगे तो कुछ तो वोट तो काटेंगे, नहीं जीत पाएंगे तो।
काटेंगे ना, नहीं जीत पाएंगे तो। तो इसे हम हम सभी दोस्तों से ही अपील है कि हम लोग यहाँ हम लोग अगर झेल रहे हैं, एक तो छः साल के बाद वैकेंसी आई है पच्चीस पाँच हज़ार छप्पन सौ के आसपास, इसका फिलअप कम से कम टेक्नीशियन एल पी में जाएगा आपका, डिप्लोमा इंजीनियरिंग और I T I के छात्रों का तो पच्चीस से तीस लाख वैकेंसी जाएगा। इसमें क्या कर सकते हैं हम लोग? हम लोग सीधा अपील यही करेंगे अपने दोस्तों से कि अब की बार अगर हम लोग को प्रताड़ित किया जा रहा है तो उनको भी कोई हक नहीं है कि हम लोगों से आकर के कुछ मांगे और हम लोग उनको दें। हम लोगों को जो देगा उसी को हम लोग रखेंगे, जो नहीं देगा उसको नहीं रखेंगे।
बिल्कुल, एक बात और जरूरी है, अपना देश काफी विकसित हो रहा है, वर्ल्ड में दुनिया में नाम हो रहा है, पांचवा जी डी पी बन गया, तो उससे अपने देश को क्या फायदा हो रहा है? देश को तो हो रहा है, लेकिन जो आंतरिक मामले हैं उससे क्या प्रॉफिट हो रहा है?
देखिए, सबसे पहले कहा जाता है ना कि
थोड़ा सा आप लोग आगे आ जाइए क्योंकि ट्रैफिक लग रहा है, प्रशासन फिर एक्टिव हो सकता है।
कहा जाता है ना कि अपने घर को देखिए, उसके बाद फिर गांव नगर को देखा जाता है, है ना। तो आप इंडिया के अंदर देख लीजिए, हम पटना में हम लोग हैं, राजस्थान में भी लड़के प्रताड़ित हैं पूरे, उसके बाद इलाहाबाद में भी सारे स्टूडेंट प्रताड़ित हैं।
हाँ बिल्कुल
तो जहाँ जो भी स्टूडेंट है सब प्रताड़ित हैं, ठीक है।
बिल्कुल। एक चीज आपको बता दें कि भारत में सबसे ज्यादा रोजगार देने वाली जो संस्था है वो रेलवे है, और जहां पे लाखों लोग नौकरी कर रहे हैं और मात्र
तो जी बिल्कुल, चौदह लाख प्लस पोस्ट, चौदह लाख रोजगार रेलवे, चौदह लाख प्लस प्लस रोजगार उसके पास है, देता है।
दिया है, तो फिर ये छह हजार
जबकि जबकि चार पाँच महीने पहले ही सांसद में खुद हमारे माननीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी का बयान था कि हमारे यहाँ तीन लाख सीटें खाली है। तो जब तीन लाख सीटें खाली है तो ये हम लोग को क्या दे रहे हैं आप?
हाँ जी।
और आप यदि बोल रहे हैं कि हम दो हज़ार पच्चीस दो हज़ार चौबीस से कंटिन्यू वैकेंसी देंगे, तो फिर हमारा दो हज़ार अठारह से लेकर के और दो हज़ार चौबीस तक का कोटा दीजिएगा ना,
हाँ जी, हाँ जी,
ये सब सवाल जरूरी है।
जो बचा हुआ वो सीट तो दीजिएगा ना। अभी कम से कम हम लोग का एल पी टेक्नीशियन मिला के साठ हजार सीट साठ हजार सीटेड है, है ना।
हाँ जी, हाँ जी, जी जी जी
तो सरकार कह रही है एल पी नहीं बढ़ाएंगे, टेक्नीशियन की बहाली अलग से देंगे, तो फिर दो बार आपको फॉर्म भरना पड़ेगा, फिर दो कॉस्ट लगेगा,
बिल्कुल भरना पड़ेगा, बिल्कुल भरना पड़ेगा। अब इसी से समझिए ना, इसी से समझिए ना, ये पाँच पचपन सौ छप्पन सौ सीट है, तीस लाख फॉर्म आएगा, कितना टॉप कंपटीशन जाएगा इसके पे
और उसमें भी जो ऑलरेडी जॉब में है उनको कोटा मिलेगा, कुछ रिजर्वेशन मिल जाएगा।
उनको कोटा मिलेगा। तो जो जॉब में है उनको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है ना। बेरोजगार हम लोग हैं, रोड पर हम लोग हैं, प्रॉब्लम हम लोगों को है,
अच्छा, अब क्या मुंह लेकर के आदमी घर जाएगा, क्या दिखाएगा?
ठीक है। क्या वही है, सारे स्टूडेंट के बीच में यही है।
अभी
पड़ोसी गांव के लोग ऐसे भी पूछते हैं कि पांच साल से पढ़ रहा है, क्या कर लिया अभी तक।
आपको जब जरूरत पड़ती है तो स्टूडेंट ग्रुप याद आता है,
शादी लड़की वाले आएंगे।
हम हम लोग के ना सुसाइड करने के सिवा कुछ भी नहीं बचा।
समझे?
हम लोग घर पे गार्जियन से भी बोल रहे हैं कि यहाँ पे ये चीज़ हो रहा है, तो वो सब वो सब बोलने के लिए कोई अधिकार नहीं है। बोल रहे हैं कि तू लोग सही से पढ़ो लिखो, और हम पे ही उल्टे घर के गार्जियन और और हम हम हमारे गांव के आस पड़ोस के आदमी ललकारता है और कहता है कि कि तू लोग सही से पढ़ता नहीं और सरकार पे दोष लगाता है।
घर पे उल्टे जाते हैं तो।